नमस्कार, स्वागत है आपका स्टडी फॉर Judiciary चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी सिविल जज के लिए Gs mock test की। मैंने आपको दो MOCK TEST कराए हुए हैं, ये तीसरा MOCK TEST है। इसमें मैंने टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस को कवर किया है जो कि जीएस के होंगे और क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी अच्छा है। आप इस MOCK TEST को ज़रूर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, मैं आपको क्वेश्चंस पढ़ने के बाद कुछ सेकंड दूंगी, आप उसमें अपना आंसर सोच सकते हैं और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको हंड्रेड में से कितना स्कोर बना। फ्रेंड, अगर आपको हंड्रेड में से अस्सी स्कोर तक बन रहा है तो आप सेफ जोन में होंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इस बार क्वेश्चन बहुत इजी पूछे जाए, ऐसा नहीं होगा। क्वेश्चन का लेवल काफ़ी अच्छा खासा रहने लगा है अब एग्ज़ाम में। तो इस MOCK TEST में मैंने कुछ उसी टाइप के क्वेश्चंस लिए हैं, हंड्रेड क्वेश्चन है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप ईमानदारी से मुझे कमेंट बॉक्स पे अपने नंबर टाइप करके ज़रूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? इसमें से कौन सी गैस है जिसको स्ट्रेंजर गैस बोला जाता है? ऑप्शन ए है आर्गन, ऑप्शन बी है नियॉन, ऑप्शन सी है जीनॉन, ऑप्शन डी है नाइट्रस ऑक्साइड। आप मुझे कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइएगा आपके टोटल कितने सही होते हैं। आप इसका आंसर खुद आप टिक करिए, पहले क्या होगा। चलिए फ्रेंड्स, मैं बता देती हूँ। देखिए, स्ट्रेंजर गैस इसमें से जो है ये इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, स्ट्रेंजर गैस जियोन जीनॉन को कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक को विस्फोटक की तरह से प्रयोग किया जाता है? इसमें से कौन है जिसको विस्फोटक की तरह प्रयोग में किया जाता है? आपको बताना है इसका answer. Option A phosphorus trichloride, option B है मर्क्यूरिक ऑक्साइड, ऑप्शन सी है ग्रेफाइट और ऑप्शन डी है नाइट्रोग्लिस नाइट्रोग्लिसरीन। तो इसमें से आप बताइए कौन सा आंसर आपका सही है। चलिए देखिए, मैं बताती हूँ। इसमें से किसी एक को विस्फोटक की तरह प्रयोग किया जाता है तो ये किया जाता है ऑप्शन डी नाइट्रोग्लिसरीन को एक विस्फोटक की तरह प्रयोग में लाया जाता है इसको। अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न, एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का क्या कार्य होता है? एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य क्या होता है? ऑप्शन ए न्यूट्रॉन की गति को कम करना, ऑप्शन बी है न्यूट्रॉन की गति को बढ़ाना, ऑप्शन सी है रिएक्टर को ठंडा करना और ऑप्शन डी है नाभिकीय क्रिया को रोकना। आप बताइए इन चारों में से ऑप्शन क्या होगा सही।
चलिए फ्रेंड्स, मैं बताती हूँ इसका आंसर जो है नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य जो होता है वो होता है, इसका आंसर ऑप्शन ए है न्यूट्रॉन की गति को कम करना। न्यूट्रॉन की गति को कम करने का कार्य होता है नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का। अगला प्रश्न देखते हैं। डुगोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन का की कगार पर है, ये क्या है? जो डुगोंग नामक एक समुद्री जीव है, ये वैसे तो मतलब विलुप्त होने की कगार पर है, आपको बताना है कि ये क्या है। ऑप्शन ए है एक उभयचर है, बी है बोनी फिश है, सी है शार्क है या डी है स्तनधारी। आपको बताना है कि ये डुगोंग नामक समुद्री जीव क्या है। चलिए फ्रेंड्स, बताती हूँ इसका आंसर। ये जो है एक मैमल है, डुगोंग नामक समुद्री जीव एक मैमल है। ऑप्शन डी जिसने टिक किया उसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है, मुशम्बी के पौधे का प्रवर्धन कमलबद्ध तकनीक द्वारा होता है। दूसरा है, चमेली यानी कि जैस्मिन के पौधे का प्रवर्धन दाव तकनीक द्वारा होता है। इसमें से आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सही है। ये जो दो बताए मैंने आपको, इन दोनों में से कौन सही है। एक बार क्वेश्चन आप फिर से देखिएगा। दोनों कथन है कि मौसम्बी के पौधे का प्रवर्धन कमलबद्ध यानी कि ग्राफ्टिंग तकनीकी द्वारा होता है और चमेली के पौधे का प्रवर्धन दाव तकनीकी द्वारा होता है। इसमें से कौन सही है? उम्मीद करती हूँ आपने अपना आंसर लगा लिया होगा। चलिए बताती हूँ इसका आंसर जो है ये दोनों ही सही हैं, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जिसने भी ऑप्शन सी टिक किया है उसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है सिक्स्थ क्वेश्चन, अनुवांशिक विकारों यानी कि जेनेटिक डिसऑर्डर के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है एक महिला वर्णांध यानी कि कलर ब्लाइंडनेस है, उसका पति वर्णांध नहीं है, यानी कि एक महिला है जिसको कलर ब्लाइंडनेस है और उसके हस्बैंड को नहीं है। इनके एक पुत्र और एक पुत्री है। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन से सही कथन सर्वाधिक संभावना है? इसमें से कौन सा कथन है जो कि सबसे ज़्यादा सही हो सकता है? दोनों संतान वर्णांधता से ग्रसित है। दूसरा है पुत्री वर्णांध है किंतु पुत्र वर्णांध नहीं है। सी है दोनों संतान वर्णांध नहीं है या फिर पुत्र वर्णांध है किंतु पुत्री नहीं है। तो इसमें से कौन सा आंसर आपको सही लग रहा है बताइएगा।
चलिए देखते हैं इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन है डी। जब महिला कलर ब्लाइंडनेस और हस्बैंड कलर ब्लाइंडनेस नहीं होता है तो इसमें पुत्र को कलर ब्लाइंडनेस होना के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और पुत्री को नहीं होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है कपूर, काशनी और बनीला। ये तीन आपको उत्पाद पादक उत्पाद दिए हुए हैं, आपको बताना इनमें से पादक उत्पाद कौन है। इन तीनों में से कौन है जो पादक उत्पाद है? देखिए इसका आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। ये सभी तीनों के तीनों पादक उत्पाद है, कपूर, काशनी और बनीला। अगला प्रश्न है, भारतीय वन्य जीव के संदर्भ में उद्यान बलगुल निम्नलिखित में से क्या है? फ्लाइंग बॉक्स, फ्लाइंग फॉक्स बताना इसमें से क्या है? चमगादड़ है, चील है, बलाक है या फिर गिद्ध है? देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर होगा फ्लाइंग फॉक्स जो है वो चमगादड़ होती है, ऑप्शन ए। फ्लाइंग फॉक्स क्या है? चमगादड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? जो सेफ्रॉन स्पाइस है वो बनाने के लिए पौधे का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाएगा? पत्ती, पखुड़ी, बाह्यदल या फिर वर्तिकाग्र, स्टिग्मा। तो इसका आंसर देखिए लास्ट ही है, स्टिग्मा, वर्तिकाग्र, इसका यूज़ किया जाता है केसर मसाला बनाने के लिए। फ्रेंड्स आप ईमानदारी से अपने कमेंट बॉक्स में नंबर ज़रूर टाइप कीजिएगा कितना आपका स्कोर बन रहा है हंड्रेड में से। आगे है, जीवों के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसका अनुक्रम सही है? इसमें आपको बताना है कि किस तरीके से जीवों का विकास यानी कि एवोल्यूशन हुआ है जीवों का, सही क्रम बताना है। पहला है ऑक्टोपस, डॉल्फिन, फिर शार्क, तीसरा है पेंगुइन, कच्छप, फिर बाज, फिर है सालामेंडर, अजगर, कंगारू, फिर है मेंढक, केकड़ा, झींगा। इसमें से कौन सा क्रम है जो सही है? तो देखिए इसमें जो है वो जो सही है वो है सालामेंडर, अजगर और कंगारू, ये क्रम सही दिया हुआ है। देखिए जो सालामेंडर जीव है इसका विकास लगभग 300 मिलियन वर्ष पहले हुआ था और वही कंगारू का जो विकास है वो 145 मिलियन वर्ग पहले हुआ था, वर्ष पहले इसका हुआ था। तो जो सही क्रम है वो सलामेंडर, अजगर, फिर कंगारू का है। सलामेंडर का जीव का 300 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था, वहीं कंगारू का हुआ था 145 मिलियन वर्ष पूर्व। अगला प्रश्न देखते हैं, अनेक, अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? अनेकांतवाद बताना इसमें से किसका क्रोड सिद्धांत और दर्शन है। इलेवेंथ क्वेश्चन है, पहला है इसका बौद्ध मत यानी कि बुद्धिज्म, तीसरा है जैनिज्म, सी है सिखिज्म और डी है वैष्णिज्म, वैष्णव मत। किसका मत है अनेकता, अनेकांतवाद? चलिए फ्रेंड्स इसका आंसर देखिए, इसका आंसर है ऑप्शन बी जैन मत। अगला प्रश्न है, महान धार्मिक घटना महामस्त, महामस्तक अभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? जो महान धार्मिक घटना है महामस्तक अभिषेक, ये किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? Option A Baahubali, option B Buddha, option C Mahavir, option D Nataraj. बताइएगा इसका आंसर। चलिए देखिए, जैसा ही महामस्तक अभिषेक है, महा जिसे कितना कोई महान है तो वो कौन है? बाहुबली। ऑप्शन ए इसमें सही है। देखिए ये जो महा, ये जो बाहुबली है महामस्तक अभिषेक, असल में ये जैन धर्म का उत्सव है जो कि 12 वर्ष के अंतराल पे कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है। कर्नाटक के श्रवणबेलगोला शहर में मनाया जाता है। और ये भगवान संत गोमेश्वर बाहुबली की जो 8 मीटर ऊंची मूर्ति स्थापित है वहाँ पर ही मनाया जाता है। अगला महा, महामस्तक ये एक्चुअली हो चुका है 2018 में, ठीक है। तो हर 12 साल में मनाया जाएगा। अब 12 साल में जो मना है ये 2018 में मना है, तो अब अगले 12 साल के बाद ही कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में मनाया जाएगा बाहुबली <coughs> महामस्तक अभिषेक। ये जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। अगला प्रश्न है थर्टीन क्वेश्चन, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? बताना है आपको। ऑप्शन ए है भद्राचलम में, ऑप्शन बी है चिदम्बरम में, ऑप्शन सी है हम्पी में, ऑप्शन डी है श्री कालहस्ती में। तो बताना आपको ये कि विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर है। चलिए देखिए इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी है, हम्पी में है विरूपाक्ष मंदिर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन में केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफा में किया गया चित्रांकन है और दूसरा गुप्त काल के चित्रा, चित्रांकन का दूसरा अवशिष्ट उदाहरण किस स्थान पर उपबंध है, उपलब्ध है? पहला तो एक अजंता की गुफा में, दूसरा बताना है कहाँ पर है। ऑप्शन ए है बाघ गुफाओं में, दूसरा है एलोरा गुफाओं में, तीसरा है लोमस ऋषि गुफा में और डी है नासिक गुफाओं में।
तो देखिए इसका आंसर बता देती हूँ, बाघ गुफा में है दूसरा चित्रांकन, ठीक है, दूसरा उदाहरण बाघ गुफाओं में है। ऑप्शन ए इसका सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, फिफ्टींथ क्वेश्चन, प्राचीन काल भारत में हुई वैज्ञानिक प्रगति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन है जो कि सही है? पहला कथन है, प्रथम सती ईस्वी में विभिन्न प्रकार के विशिष्ट शल्य औजारों का उपयोग आम था। दूसरा है, तीसरी सदी में, तीसरी सदी ईस्वी में प्रारंभ में मानव शरीर के आंतरिक अंगों का प्रत्यारोपण शुरू हो चुका था। तीसरा है, पांचवी सदी में कोण के ज्यो का सिद्धांत ज्ञात हो चुका था। और चौथा पॉइंट है, सातवीं सदी ईस्वी में चक्रीय चतुर्भुज का सिद्धांत ज्ञात हो चुका था। तो बताना है आपको कि इसमें से कौन सही है। देखिए इसका आंसर जो है फ्रेंड्स वो ऑप्शन सी होगा, यानी कि पहला, तीसरा और चौथा। इसमें दूसरा पॉइंट गलत दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, नागर, द्रविड़ और बेसर। नागर, द्रविड़ और बेसर बताना ही क्या है। ऑप्शन ए है भारतीय उपमहाद्वीप के तीन मुख्य जातीय समूह हैं। दूसरा है तीन प्रमुख भाषा वर्ग जिनमें भारत की भाषाओं को विभक्त किया जा सकता है। तीसरा है भारतीय मंदिर वस्तु की तीन मुख्य शैलियां हैं, या फिर डी है भारत में प्रचलित तीन मुख्य संगीत घराने हैं। नागर, द्रविड़ और बेसर क्या है? ये जो है भारतीय मंदिर वस्तु की तीन प्रमुख शैलियां हैं, नागर, द्रविड़ और बेसर। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के समान रूप से विद्वान थे? दोनों में थे ये। ऑप्शन ए है ताप भोग की अति का प्रहार परिहार, दूसरा है वेद प्रामाण्य के अति अनास्था, तीसरा है कर्म कांडे की फलवत्ता का निषेध। बताना इसमें से कौन है जो कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्वान था। देखिए तो ये है, इसमें ऑप्शन बी सही है, यानी कि वेद प्रामाण्यता के प्रति अनास्था और कर्म कांडों के फलवत्ता का निषेध, ये दोनों ही जैन धर्म और बौद्ध धर्म में थे। ताप और भोग की अति का प्रहार ये नहीं था, ठीक है, इसलिए ऑप्शन इसका बी राइट है। अगला प्रश्न है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसको नियुक्त किया था? इल्तुतमिश ने इनमें से किसको अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था? इवाज को, नसरुद्दीन महमूद को, अली मर्दान को या फिर मलिक जानी को? तो देखिए ये मलिक जानी को इसने अपना सूबेदार नियुक्त किया था इल्तुतमिश ने बिहार में। अगला प्रश्न है, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर कब किया था सबसे पहले आक्रमण? 1532, 1531, 1533, 1536।
तो ये किया था 1531 में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ क्या था? जो बटाई शब्द है इसका अर्थ मध्यकाल में क्या था? ये एक धार्मिक कर है, दूसरा है लगान निर्धारण का तरीका है, तीसरा है धन कर है और चौथा है संपत्ति कर है। क्या था ये मध्यकालीन भारत, मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ? देखिए ये लगान निर्धारण का एक तरीका था, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, अकबर ने बंगाल और बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया। बताना अकबर ने कब बिहार और बंगाल को अपने साम्राज्य यानी कि मुगल साम्राज्य में मिलाया था? 1590 में, 1575 में, 1576 में, 1572 में। ये मिलाया था 1576 में। और 1576 में एक युद्ध लड़ा गया था जिसका नाम था पानीपत का दूसरा युद्ध। ठीक है, बंगाल और बिहार को इसने मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। 1576 में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था जो कि हेमू और अकबर के बीच में हुआ था और अकबर की इसमें विजय हुई थी। अकबर की तरफ से जो वो किया था इन्होंने, ये किया था मानसिंह ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? दिल्ली में एक ऐतिहासिक स्मारक है जो कि भारतीय और फारसी वास्तुकला का उदाहरण है। बताना है कि वो क्या है? कुतुब मीनार है, लोधी का मकबरा है, हुमायूं का मकबरा है या फिर लाल किला है? तो देखिए वो है हुमायूं का मकबरा। हुमायूं का मकबरा जो है वो एक लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी का उदाहरण जिसमें कि भारतीय और फारसी दोनों वास्तुकलाएं वहाँ पर हैं। अगला प्रश्न है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है। फ्रेंड्स एक बात और, जो हुमायूं की डेथ हुई थी वो लाइब्रेरी की सीढ़ियों से उतरते हुए उसकी डेथ हुई थी, तो वहीं पर वो है वो लाइब्रेरी दिल्ली में जो उसका मकबरा है ना, उसको वहीं पर दफना दिया गया था। तीस ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है वारेन हेस्टिंग्स से, लॉर्ड डलहौजी से, हेनरी लॉरेंस से या फिर लॉर्ड हेस्टिंग्स से। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किससे संबंधित है बताना है आपको। देखिए ये है वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित। अगला प्रश्न है ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन, अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की? अमृत बाजार एक पत्रिका है, पत्रिका थी, इसका इसकी स्थापना किसने की थी? Option A Girish Chandra Ghosh, option B Harish Chandra Mukherjee, option C S N Banerjee, option D Shikhar Shishir Kumar Ghosh. किसने अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की थी? तो देखिए ये की थी शिशिर कुमार घोष ने, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों के में त्यागपत्र दे दिया था। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों में त्यागपत्र दे दिया था। बताना है कि क्यों दे दिया था। पहला है कि कांग्रेस चार अन्य प्रांतों में मंत्रिमंडल नहीं बना पाई थी। दूसरा है कि कांग्रेस में वाम पक्ष के उदय से मंत्रिमंडल का कार्य करना असंभव हो गया था। तीसरा है उनके प्रांत में बहुत अधिक सांप्रदायिक अशांति थी। और चौथा है उपरोक्त कथनों में से कोई भी सही नहीं है। आपको बताना है कि इसमें से क्या आंसर होगा।
देखिए मैं बताती हूँ इसमें जो आंसर होगा ट्वेंटी फिफ्थ का आंसर जो है वो ऑप्शन डी है, उपरोक्त में से कोई भी कथन सही नहीं है। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों से त्यागपत्र दे दिया था, वो इनमें से कोई भी इसका रीज़न सही नहीं है। <coughs> सॉरी, असल में जो रीज़न है वो ये है कि उन्नीस सौ उनतालीस में उस वक्त दूसरा विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया था और कांग्रेस ये चाहती थी कि ब्रिटेन यह घोषणा कर दे कि युद्ध का उद्देश्य साम्राज्यवाद का उन्मूलन होगा और भारत को स्वतंत्र राष्ट्र का दर्जा दे दिया जाएगा। ठीक है, उस वक्त कांग्रेस ये चाहती थी। तो Congress governor general Lord Linlithgow ने कथन संतुष्ट नहीं लगा। परिणाम स्वरूप ये हुआ कि कांग्रेस के मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। मतलब कांग्रेस के, कांग्रेस ये चाहती थी कि उन्नीस सौ उनतालीस में भारत को आज़ाद कर दिया जाए, लेकिन जो उस वक्त गवर्नर जनरल थे लॉर्ड लिनलिथगो, उनको ये कथन संतुष्ट नहीं लगा। इसी वजह से कांग्रेस के मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया था और इससे मुस्लिम लीग को हर्ष हुआ था, यानी कि खुशी हुई थी कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया और उन्होंने 22 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुक्ति दिवस के रूप में मनाना शुरू कर दिया और पंजाब, बंगाल और सिंध में गैर कांग्रेसी मंत्रिमंडल काम कर रहे थे उस वक्त। ठीक है, तो ये इसमें कथन कोई सा भी सही नहीं है। असल में उन्नीस सौ उनतालीस में जो दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था उस स्थिति में जो कांग्रेसी नेता थे उन्होंने गवर्नर जनरल के सामने जो बातें रखी कि देश को आज़ाद कर दिया जाए, उस वो उसका रीज़न था जिससे कि सात प्रांतों में त्यागपत्र दे दिया कांग्रेस के मंत्रिमंडल ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादी की नीतियों का प्रचारक था? इनमें से कौन सा अखबार है जो कि मुख्यतः उदारवादियों की नीति का प्रचारक था? पहला है न्यू इंडिया, दूसरा है लीडर, सी है यंग इंडिया और तीसरा है फ्री प्रेस जनरल। बताना है कौन सा है। देखिए इसका जो आंसर होगा ट्वेंटी सिक्स्थ का आंसर है ऑप्शन बी लीडर। लीडर जो है वो उदारवादियों की नीति का प्रचारक था। अगला प्रश्न है, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत इसका प्रतिपादन किसने किया था? महात्मा गांधी ने, बिपिन चंद्र पाल ने, बाल गंगाधर तिलक ने या फिर अरविंद घोष ने? निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था फ्रेंड्स अरविंद घोष ने। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अंग्रेज शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? बताना अंग्रेजी शासनकाल में इसमें से कौन सा क्षेत्र है जो कि अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? पहला है बिहार, दूसरा दक्षिण भारत, तीसरा गुजरात और चौथा है असम। देखिए इसमें जो आंसर है बता देती हूँ, इसका आंसर है ऑप्शन ए बिहार। बिहार में जो है अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था अंग्रेजी काल में। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? Option A Swami Sahajanand Sahajanand, option B Indulal Yagnik, option C N N Ranga, option D P C Joshi. कौन है इसमें से आंसर? ट्वेंटी नाइन का आंसर बताइए।
ट्वेंटी नाइन का आंसर देखिए बताती हूँ मैं। ऑप्शन ए है स्वामी सहजानंद, इन्होंने अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न है 1919 में भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? पहला है प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था। दूसरा है मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडलों की व्यवस्था। तीसरा है केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायनी शक्ति का हस्तांतरण। कौन सा इसमें सही आंसर होगा आप बताइए। देखिए 1919 के जो भारत सरकार अधिनियम था उसकी विशेषता ये थी कि इसमें प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की स्थापना हो गई थी और इसमें केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायनी शक्ति का हस्तांतरण मिल गया था। ठीक है, ऑप्शन सी इसमें सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान करुणा आसफ अली किन भूमिगत कार्यकलापों की प्रमुख महिला संगठक थी? तो ये थी भारत छोड़ो आंदोलन की, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, व्यक्तिगत सत्याग्रह में विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही चुना गया था, तो दूसरे कौन थे? जो व्यक्तिगत सत्याग्रह था पहले तो उसमें थे विनोबा भावे सत्याग्रही, दूसरे बताना कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचार्य, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो देखिए ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रोलट एक्ट ने किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न हो गया था? पहला है इसने धर्म की स्वतंत्रता को कम किया था, दूसरा है इसने भारतीय परंपरागत शिक्षा को दबाया था, तीसरा है इसने लोगों को बिना मुकदमा चलाए जेल भेजने के लिए अधिकृत किया, और डी है इसने श्रमिक संघ ट्रेड यूनियन की गतिविधियों को नियंत्रित किया। तो देखिए इसमें ये इसका आंसर जो होगा, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रोलट एक्ट ने जो सार्वजनिक रोष का उत्पन्न करने का कारण था वो ये था कि इसने लोगों को बिना मुकदमा चलाए जेल भेजने का अधिकृत कर दिया था, मतलब जो भी दिखे उसको जेल में डाल दो, ऐसा कर दिया था इन्होंने। ठीक है, जिसकी वजह से ये रोलट एक्ट वाला सार्वजनिक रोष उत्पन्न हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है, तीसरा गोलमेज सम्मेलन में विचार विमर्श पर परिणति भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन होने के रूप में हुई। दूसरा है, भारत सरकार अधिनियम 1935 में ब्रिटिश सरकार के सूबों और भारतीय रियासतों के एक संघ पर आधारित ऑल इंडिया फेडरेशन के गठन का उपबंध किया। बताना इनमें से कौन सा सही है। तो देखिए फ्रेंड, ये दोनों कथन ही सही हुए हैं, ऑप्शन सी सही आंसर है इसका। अगला प्रश्न है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट क्या थी? भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पर बनी, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 पर बनी, भारत सरकार अधिनियम 1919 पर आधारित थी, या फिर भारत सरकार अधिनियम 1935 का आधार बनी थी। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट, इसके बाद मतलब ये रिपोर्ट किसका आधार बनी थी बताना है आपको।
तो देखिए ये बनी थी भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ शोम्पेन जनजाति पाई जाती है? शोम्पेन जनजाति कहाँ पाई जाती है? नीलगिरी की पहाड़ियों पर, निकोबार द्वीप समूह पर, स्पीति घाटी पर या फिर लक्षद्वीप समूह में? तो देखिए ये निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है, ऑप्शन बी सही है इसका आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, भारत में थोरियम के कोई निक्षेप नहीं है। दूसरा है, केरल में मोनाजाइट बलुका में यूरेनियम है। बताना थर्टी सेवन का आंसर क्या होगा। देखिए इसका जो आंसर बताती हूँ, इसमें ऑप्शन डी सही है, मतलब ना तो भारत में थोरियम के कोई निक्षेप नहीं है या फिर केरल में मोनाजाइट बलुका में यूरेनियम होता है, यानी कि दोनों ही इसमें ऑप्शन गलत है, ना तो ए सही है ना बी सही है। देखिए इसकी मैं आपको थोड़ा सा डिटेल बता देती हूँ कि यूएसए भूगर्भिक सर्वेक्षण उन 1997 से 2006 के बीच में एक सर्वेक्षण किया गया था, जिसके अनुसार ये था कि भारत के पास 29 लाख मिलियन टन थोरियम रिजर्व है। यानी कि पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया, क्योंकि अगर हम इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जाएं जो यूएसए की भूगर्भिक सर्वेक्षण रिपोर्ट है 1997-2006 के अकॉर्डिंग अगर हम जाते हैं तो भारत के पास 29 लाख टन थोरियम रिजर्व है, इसलिए पहला कथन जो है गलत हो गया। और दूसरा कथन ये है कि केरल की मोनाजाइट, और दूसरा स्टेटमेंट है कि केरल की मोनाजाइट बलुका में यूरेनियम होता है। तो देखिए इसमें यह है कि प्रकृति में थोरियम रेडियो एक्टिविटी धातु के रूप में पाया जाता है। अगर थोरियम की बात की जाए तो वो रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिव धातु के रूप में पाया जाता है और इसे न्यूक्लियर ईंधन यूरेनियम के विकल्प के रूप में भी देखा जा सकता है। अब अगर हम यहाँ देखें तो यह एक रासायनिक तत्व है जिसका संकेत होता है टी एच, ठीक है, थोरियम का, और इसका परमाणु क्रमांक होता है 90, ठीक है। केरल के मोनाजाइट बलुका में थोरियम पाया जाता है, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया। यानी कि भारत में थोरियम के निक्षेप नहीं है, वो तो है, और केरल में मोनाजाइट बलुका के में यूरेनियम होता है, ठीक है, तो ये इसका दूसरा कथन भी गलत हो चुका है, ठीक है। थोरियम मोनाजाइट से प्राप्त होता है। भारत में मोनाजाइट का विश्व में सबसे बड़ा भंडार है। मोनाजाइट मुख्य रूप से केरल के बालू में पाया जाता है। इसे थोरियम का अंश 8% से 10% तक होता है, ठीक है। जो थोरियम की अगर बात करें तो थोरियम ये भारत के झारखंड में, राजस्थान में और तमिलनाडु के नीलगिरी क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। केरल के पूर्व की ओर प्रवाहित होने वाली नदी नहीं है। केरल में पूर्व की ओर प्रवाहित होने वाली नदी नहीं है। दूसरा है, मध्य प्रदेश में पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदी नहीं है। इसमें से कौन सही है?
देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी है, यानी कि ना तो ऑप्शन ए सही दिया हुआ है ना ऑप्शन दूसरा सही दिया हुआ है, क्योंकि केरल में पूर्व की ओर बहने वाली नदी नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि केरल में पावार, भवानी और कवानी ये ऐसी नदियां हैं जो कि पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं। दूसरा स्टेटमेंट है कि मध्य प्रदेश में पश्चिम की ओर प्रभावित होने वाली नदी नहीं है, ये भी गलत है, क्योंकि मध्य प्रदेश में नर्मदा, ताप्ती, माही ये कुछ नदियाँ ऐसी हैं जो कि पश्चिम की ओर प्रभावित होती हैं और अरब सागर में गिर जाती हैं। ठीक है, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी गलत हो गया, इसलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखते हैं, Dulhasti power station, Dulhasti power station निम्नलिखित में से किस नदी पर आधारित है? किस नदी पर है ये दुलहस्ती पावर स्टेशन? ब्यास पर, चिनाब पर, रावी पर या सतलज पर? सोचिए आप इसका आंसर। चलिए देखिए, बताती हूँ इसका आंसर जो ऑप्शन बी है, ये चिनाब नदी पर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अगड़िया समुदाय कौन सा है? ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश का परंपरागत ताड़ी निकालने वाला समुदाय, दूसरा है महाराष्ट्र का परंपरागत मत्स्यन समुदाय, तीसरा है कर्नाटक का परंपरागत रेशम बुनकर समुदाय और डी है गुजरात का परंपरागत लवण पटल श्रमिक समुदाय। इसमें से कौन सा आंसर सही है? देखिए फ्रेंड्स, ये जो है इसका आंसर ऑप्शन डी सही है कि गुजरात का परंपरागत लवण पटक श्रमिक समुदाय ये अगड़िया समुदाय से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, 41 क्वेश्चन। फ्रेंड्स, आप ईमानदारी से इस टेस्ट को दीजिएगा और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। 41 क्वेश्चन है कि विश्व में दूसरी सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा हिंदी है, स्पेनिश है, अंग्रेजी है या फिर चाइनीज़, यानी कि मदारिन है, बताना क्या है इसमें से। देखिए, विश्व में दूसरे सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा क्या है? अगर सबसे पहले की बात बताऊं मैं आपको, तो सबसे पहले विश्व में जो है चाइनीज़ मंदारिन भाषा सबसे अधिक बोली जाती है। इस भाषा का क्षेत्र चीन और ताइवान है। ठीक है, यह भाषा लगभग 874 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है। अगर बात की जाए दूसरी सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा, तो वो भाषा होगी हिंदी। ठीक है, यह मुख्यतः भारत में बोली जाती है। यह लगभग 366 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है। और तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है वो है अंग्रेजी। ठीक है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे बोले जाने वाली भाषा। ठीक है, तीसरे नंबर पे इंग्लिश है। इंग्लिश जो बोली जाती है ना वो 341 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है, इसलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन ए होगा कि फोर्टी, सॉरी, विश्व में दूसरे नंबर पर बोली जाने वाली भाषा ये है हिंदी। अगला प्रश्न है, ऊर्जा के वाणिज्यिक स्रोत में विशुद्धतम शामिल होते हैं। विशुद्धता इसमें शामिल कौन होते हैं ऊर्जा के वाणिज्यिक स्रोत में, बताना है।
तो देखिए इसमें इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, शक्ति, कोयला, तेल, गैस, जल विद्युत और यूरेनियम। अगला प्रश्न है, नाइटी ईस्ट रीज कहाँ पर स्थित है? नाइटी ईस्ट रीज कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में, अंध महासागर में या आर्कटिक महासागर में? देखिए यह हिंद महासागर में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? किसी देश की राजधानी नहीं है, कैनबरा, सिडनी, वेलिंगटन या रियाद, इसमें से कौन है जो किसी देश की राजधानी नहीं है? देखिए जो सिडनी है ये ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स प्रांत में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी जो है क्या है? कैनबरा। सऊदी अरब की राजधानी रियाद है और न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है। इसलिए सिडनी जो है वो किसी की राजधानी नहीं है, बल्कि सिडनी ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। फोर्टी फोर्थ का आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी कि किस देश, कौन सा इसमें देश की राजधानी है वो सिडनी। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे अधिक कोयला उत्पादन करने वाला देश, विश्व में सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? इसका आंसर ऑप्शन सी चाइना। अगला प्रश्न है, वलन क्रिया किसका परिणाम है? वलन क्रिया किसका परिणाम होता है? महादेशजनक बल का, भूविक्षेपीय यानी कि करियोलिस बल का, पर्वत निर्माणकारी बल का या फिर बहिर्जात बल का। इसका आंसर जो है फ्रेंड वो ऑप्शन सी होगा, पर्वत निर्माणकारी बल का। बलन क्रिया पर्वत निर्माणकारी बल का परिणाम होता है। अगला प्रश्न है, सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत क्या है? सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत क्या है इसमें से? नदियाँ, भूमि, पवन, ज्वालामुखी से निष्तृप्त राख। देखिए सागरीय लवण का जो मुख्य स्रोत है वो है नदियाँ, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, केप कैनवेरल जिस स्थान में अंतरिक्ष यान यानी कि स्पेस शटल छोड़े जाते हैं वो किस तट पर अवस्थित है? फ्लोरिडा पर, वर्जियान, वर्जियनी पर, उत्तरी कोरिया पर, दक्षिणी कोरिया पर, दक्षिणी कैरी, कै, कैरोलिना पर। दे तो इसका आंसर होगा फ्लोरिडा पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों पर विचार करना है, ऑस्ट्रेलिया, नीविया, ब्राजील और चिली। बताना है कि इनमें से किस से होकर के मकर रेखा गुजरती है। इन सभी से होकर के मकर रेखा गुजरती है, ऑप्शन डी राइट है इसका आंसर। अगला प्रश्न है, सूची मिलाना है आपको, ग्रेट बैक्टीरिया मरुस्थल ये कहाँ पर है? ग्रैंड कैनियन मरुस्थल ये कहाँ पर है? भौगोलिक स्वरूप बताना है आपको, किस देश में कहाँ क्या चीज़ है। फिफ्टी का कोई आंसर आप मुझे बताइएगा। ऑप्शन मैं आपको दिखा देती हूँ फ्रेंड्स।
चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल जो है ये है ऑस्ट्रेलिया में। ग्रैंड कैनियन ये है यूएसए में। लेक विनिपेग ये है कनाडा में। और दक्षिणी आल्प्स ये है न्यूजीलैंड में। अगला प्रश्न देखते हैं 51 क्वेश्चन, गिल्ट एजेंट में विपणन संबंधित है। गिल्ट एजेंट में विपणन संबंधित है धातुओं के व्यापार से, ऋण पत्रों के व्यापार से, सरकारी प्रतिभूतियों के व्यापार से या फिर शस्त्रों के प्रकार व्यापार से। बताना है इसका आंसर क्या होगा। देखिए इसका आंसर जो ऑप्शन सी होगा, जो गिल्ट एजेंट होते हैं वो सरकारी प्रतिभूति के व्यापार से संबंधित होते हैं। अगला प्रश्न है, एस्क्यूरीज शब्द संबंधित है। एस्क्यूरीज शब्द किससे संबंधित है? बैंकिंग से, बीमा से, शेयर बाजार से, इनमें से कोई नहीं। देखिए ये बीमा से संबंधित होते हैं। अगला प्रश्न है, पूंजी बाजार से अभिप्राय है। पूंजी बाजार का अर्थ क्या होता है? शेयर बाजार से, वस्तु बाजार से, मुद्रा बाजार से, इन सभी से। तो पूंजी बाजार होता है शेयर बाजार से संबंधित। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति से भारत में कौन से राज्य सर्वाधिक लाभान्वित हुए? इसका आंसर है ऑप्शन सी, पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश ये राज्य हैं जो कि हरित क्रांति से सबसे ज़्यादा लाभान्वित हुए। अगला प्रश्न है 55 क्वेश्चन, आयात की प्रक्रिया आरंभ होती है, ये होती है मैट की रसीद से, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, स्वामित्व के आधार पर निम्नलिखित में से कौन एक अन्य से भिन्न है? जीवन बीमा निगम की पॉलिसी, बैंक का सावधि जमा, किसान विकास पत्र या फिर कंपनी का ऋण पत्र। स्वामित्व के आधार पर निम्नलिखित में से कौन एक अन्य से भिन्न है? तो स्वामित्व के आधार पर कंपनी का जो ऋण पत्र है ये इन सबसे भिन्न है। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम ग्रामीण बैंक की स्थापना कब की गई? पहली ग्रामीण बैंक की स्थापना कब की गई? ये की गई थी 2 अक्टूबर 1975 को, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन माल के आयात हेतु विदेशी विनिमय की स्वीकृति देता है? इसमें कौन है? तो देखिए इसका आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक, ये देता है माल के आयात हेतु विदेशी विनिमय की स्वीकृति। अगला प्रश्न है, कौन सा संगठन विदेशी व्यापार का संवर्धन करता है?
तो 59 का आंसर जो है वो होगा ई सी जी सी। ई सी जी सी जो है संगठन विदेश व्यापार का संबंधन करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय राजमार्ग प्राधिकरण के वित्त का प्रमुख स्रोत क्या है? यह होता है संघ सरकार के बजट में अनुदान। अगला प्रश्न देखते हैं 61 क्वेश्चन। फ्रेंड उम्मीद करती हूँ आपको ये MOCK test पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ अगर अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला प्रश्न है, निजी क्षेत्र में के साझा कोष को भारत में अनुमति मिली। ये जो निजी क्षेत्र के साझा कोष होते हैं इनको भारत में अनुमति कब मिली थी? 1964 में, 1993 में, 1994 में या 2001 में? तो ये मिली थी, इसका आंसर है ऑप्शन बी 1993 में। अगला प्रश्न है, मोड बैट संबंधित है। मोड बैट इसमें से किससे संबंधित है? उत्पाद कर से, मूल्यवर्धित कर से, धन कर से या फिर आयकर से? तो देखिए ये संबंधित है मूल्यवर्धित कर यानी कि बैट से। अगला है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए है मुंबई में, ऑप्शन बी है नई दिल्ली में, ऑप्शन सी है लखनऊ में, ऑप्शन डी है कानपुर में। तो इसका आंसर ऑप्शन सी होगा लखनऊ में है। सिडबी का मुख्यालय लखनऊ में है। 63 का आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न है, साख पत्र दिया जाता है, साख पत्र दिया जाता है किसके द्वारा? एक निर्यातकर्ता के द्वारा, एक आयातकर्ता के द्वारा, सीमा शुल्क अधिकारियों के द्वारा या फिर जहाज कंपनी द्वारा। तो देखिए साख पत्र जो है एक निर्यातकर्ता के द्वारा दिया जाता है, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी कि एस ई जेड अधिनियम प्रभावी हुआ था कब? 2004 में, 2005 में, 2006 में, 2007 में। तो देखिए ये हुआ था ऑप्शन सी 2006 में। अगला प्रश्न है, भारत की पूर्व की ओर, भारत की पूर्व की ओर देखो नीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि भारत पूर्वी एशियाई मामलों में स्वयं को एक महत्वपूर्ण क्षेत्रीय नायक के रूप में स्थापित करना चाहता है। दूसरा है, भारत शीत युद्ध समाप्त होने से उत्पन्न शून्य को भरना चाहता है। तीसरा है, भारत अपने दक्षिणी पूर्वी और पूर्वी एशियाई पड़ोसियों के साथ ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक संबंध पुनः स्थापित करना चाहता है। तो भारत पूर्व की ओर देखने का भारत का क्या संदर्भ है बताना है आपको। तो देखिए इसमें जो है पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए? मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए? ये तो हर किसी का आंसर सही होना चाहिए। 32 संविधान संशोधन के द्वारा, 42 संविधान संशोधन के द्वारा, 15वें संविधान संशोधन के द्वारा या फिर 46 संविधान संशोधन के द्वारा।
तो इसका आंसर आप सभी ठीक लगाए होंगे, इसका आंसर 42 संविधान संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन एक कथन सही है? पहला है, वह अवसंरचना के विकास हेतु विदेश पूंजी अंतर्प्रवाह प्रोत्साहित करता है। दूसरा है, वह सार्वजनिक क्षेत्र में प्रतिष्ठानों में समुचित वित्त वितरण को सुगम बनाता है। तीसरा है, वह वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। और डी है, इस संदर्भ में उपरोक्त कथनों में से कोई भी सही नहीं है। तो 68 का आंसर आपको बताना है कि भारत के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है। देखिए, इसमें कोई भी सही नहीं है। 68 का आंसर ऑप्शन डी है कि इसमें से कोई भी सही नहीं है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार करना है कि शिक्षा का अधिकार, समानता के साथ सार्वजनिक सेवा प्राप्त करने का अधिकार और भोजन का अधिकार। मानव अधिकारों की व्यापक उद्घोषणा के अंतर्गत उपरोक्त में से कौन सा एक अधिकार मानव अधिकार यानी कि अधिकारों में आता है? इसमें से कौन है जो मानव अधिकार और अधिकारों के अंतर्गत आता है? तो ये सभी आते हैं। देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में महानगर योजना समिति, ऑप्शन ए भारतीय संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत गठित होती है। ऑप्शन बी है उस महानगरीय क्षेत्र के लिए विकास योजना प्रारूप तैयार करती है। तीसरा है उस महानगरीय क्षेत्र में सरकार की प्रायोजित योजना को लागू करने का पूर्ण दायित्व पूरा करती है। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है। अगला प्रश्न है, लेखानुमोदन और अंतरिम बजट के बीच क्या अंतर होता है? पहला है स्थायी सरकार लेखानुमोदन के प्रावधान का प्रयोग करती है, जबकि कार्यवाहक सरकार अंतरिम बजट के प्रावधान का प्रयोग करती है। दूसरा, लेखानुमोदन सरकार के बजट में व्यय पक्ष मात्र से संबंध होता है, जबकि अंतरिम बजट में व्यय और आवृत्ति दोनों सम्मिलित होते हैं। तो बताना है कि इसमें लेखानुमोदन और अंतरिम बजट के बीच अंतर क्या होता है। तो पहला जो आंसर है वही सही है, ऑप्शन ए। सॉरी फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन बी सही होगा। 71 का आंसर ऑप्शन बी होगा। ठीक है, ये अंतर है दोनों के बीच। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संविधान संशोधन अधिनियम में से किस एक के अंतर्गत भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में चार भाषाएं जोड़ी गईं, जिनमें उनकी संख्या बढ़कर 22 हो गई? कौन सी संविधान संशोधन था जिसमें चार आठ आठवीं अनुसूची में चार भाषाएं जोड़ी गई थी और संख्या 22 हो गई थी? कौन सा संशोधन था वो? तो देखिए, ये था संविधान का बयानवे संशोधन। अगला प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश पत्र को वर्ष 1950 में भारत के संविधान के किस रूप में समाविष्ट किया गया? एक मूल अधिकार में, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में, राज्य की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार में या फिर भारत सरकार के कार्य के संचालन में? तो इसका आंसर भारत सरकार के कार्य के संचालन में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा लोकसभा का सबसे बड़ा निर्वाचन क्षेत्र है? कांगड़ा, लद्दाख, कच्छ या फिर भीलवाड़ा?
क्षेत्रफल की दृष्टि से बताना है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र जो है वो लद्दाख है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है न्यायमूर्ति वी आर कृष्ण अय्यर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति थे। दूसरा है न्यायमूर्ति वी आर कृष्ण अय्यर भारतीय नागरिक व्यवस्था, भारतीय न्यायिक व्यवस्था के लोक हित याचिका के प्रश्नकों में से एक माने जाते हैं। तो बताना है उपरोक्त में से कौन सही है। देखिए इसमें बताती हूँ, इसका आंसर ऑप्शन ये होगा, न्यायमूर्ति बी आर कृष्ण अय्यर भारतीय नागरिक व्यवस्था के लोक हित याचिका के प्रश्नों में से एक है। न्यायमूर्ति वी आर कृष्ण अय्यर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति थे, ये गलत है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? देखिए यह है पांचवीं अनुसूची में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है लोक लेखा समिति का अध्यक्ष लोकसभा द्वारा नियुक्त किया गया। दूसरा है लोक लेखा समिति के लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य और उद्योग तथा व्यापार के कुछ जाने माने व्यक्ति सम्मिलित होते हैं। इसमें कौन सही है बताना है आपको। तो इसमें केवल ऑप्शन ए राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संविधान संशोधन अधिनियम में से किस एक में यह प्रावधान है कि केंद्र और किसी राज्य के मंत्रिपरिषद का आकार क्रमशः लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या संख्या का व उस राज्य की विधानसभा के सदस्य की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होगा। ये किस संविधान संशोधन के द्वारा बताया गया था? तो देखिए इसका आंसर ऑप्शन ए है, नाइन्टी वन में संविधान संशोधन में बताया गया था। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 360 के अधीन वित्तीय आपात से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है, वित्तीय आपात की घोषणा दो मास की समाप्ति पर प्रवर्तन में नहीं रहेगी यदि उस अवधि की समाप्ति से पहले संसद के दोनों सदनों के संकल्प द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता। दूसरा है, यदि वित्तीय आपात प्रवर्तन में हो तो भारत का राष्ट्रपति संघ के कार्यकलाप के संबंध में सेवा करने वाले सभी तथा किसी वर्ग के व्यक्ति के, परंतु जिनके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश नहीं आते, वेतन और भत्तों में कमी करने के लिए निर्देश देने में सक्षम है। इसमें से कौन सही है, कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही दिया हुआ बताना आपको। देखिए इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी होगा।
मतलब कोई सा भी स्टेटमेंट इसमें सही नहीं है। वित्तीय आपातकाल घोषणा जो है राष्ट्रपति 360 के तहत, आर्टिकल 360 के तहत कर सकते हैं। इसमें क्या होगा कि भारत उसके राज्य क्षेत्र में किसी भी भाग में वित्तीय स्थायी संकट के अवसर पर की जाती है, यानी कि 360 में क्या है, वित्तीय आपात। यह घोषणा दो मास की समाप्ति पर प्रवर्तन में नहीं रहेगी यदि उस अवधि की समाप्ति के पहले संसद के दोनों सदनों के संकल्प द्वारा अनुमोदन नहीं कर दिया जाता। इसलिए जो है पहला स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट ये कह रहा है कि वित्तीय आपात के दौरान भारतीय संघ के क्रियाकलाप के संबंध में सभी सेवा करने वाले व्यक्ति, उसके उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी शामिल होंगे, उनके वेतन और भत्ते में कमी की जा सकती है। ठीक है, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी होगा। ना तो पहला ही सही है और ना ही दूसरा सही है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको MOCK test पसंद है तो आप इसको लाइक कीजिएगा और आप मुझे अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा। अगला प्रश्न है एट्टी क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, भारत के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए रीति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की रीति के समान है। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों को एक ही तरीके से हटाया सकता है न्यायाधीशों को। दूसरा है, उच्च न्यायालय का कोई स्थायी न्यायाधीश अपने पद से सेवानिवृत्त के पश्चात भारत में किसी भी न्यायालय या किसी प्राधिकरण के समक्ष अभिवचन नहीं कर सकता। देखिए इसका आंसर ऑप्शन ए पहला सही है बस। अगला प्रश्न देखते हैं एट्टी वन क्वेश्चन। इस प्रकार इस प्रश्न के दो वक्तव्य हैं, एक के कथन ए तथा दूसरे का कारण दिया हुआ है। बताना कथन कारण क्या सही है। कथन है, भारत संघ में मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी होती है। दूसरा, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनाने के लिए पात्रता रखते हैं। इसमें कौन सही है? देखिए इसका आंसर जो है वो ऑप्शन डी होगा। इसमें कथन सही दिया हुआ, कारण इसमें गलत दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, पंचायती राज विषय निम्नलिखित में से किस सूची में सम्मिलित है? संघीय सूची में, राज्य सूची में, समवर्ती सूची में, अवशिष्ट सूची में। जो पंचायती राज है वो राज्य सूची का विषय है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से दल बदल विरोधी विधेयक के संबंध में क्या सही नहीं है? जो सही नहीं है वो बताना है आपको। तो देखिए इसमें जो सही नहीं है वो ऑप्शन डी है, लोकसभा के सभापति को अनर्ह नहीं ठहराया जाएगा यदि वह बाद में किसी अन्य राजनीतिक दल का सदस्य बन जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? यह है अनुच्छेद सत्तावन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्य के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है?
तो ये अनुच्छेद 105। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई है? ये है ललितपुर में, ललितपुर में यूरेनियम है। अगला प्रश्न है, बटेश्वर मेले हैं ये, और कहाँ पर कौन सा मेला मनाया जाता है बताना है आपको। 87 का आंसर क्या होगा, मैं आपको इसके ऑप्शन दिखा देती हूँ। चलिए देखते हैं इसका आंसर। जो बटेश्वर मेला है वो लगता है आगरा में, देवा देवा मेला बाराबंकी में, हरिदास जयंती ये वृंदावन में और नौचंदी का मेला लगता है मेरठ में। अगला प्रश्न है 88 क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य है, क्या है इसका उद्देश्य बताना है। इसका उद्देश्य है औद्योगिक इकाइयों में सम, समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना। अगला प्रश्न है, चारकुला लोक नृत्य है, कहाँ का है ये चारकुला लोक नृत्य? ये मैंने इसके पहले जो MOCK TEST कराया उसमें भी बताया था। चारकुला लोक लोक नृत्य कहाँ का है? देखिए ब्रजभूमि का है ये, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश शासन में संगीत रत्न पुरस्कार किस जिनकी स्मृति में प्रारंभ हुआ वो कौन है? किसकी स्मृति में उत्तर प्रदेश में संगीत रत्न पुरस्कार प्रारंभ किया गया? ये किया गया था उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की याद में। अगला प्रश्न है, अर्जुन बांध उत्तर प्रदेश, अर्जुन बांध नहर से उत्तर प्रदेश का लाभान्वित जिला, मतलब यूपी में किस नहर में अर्जुन बांध बनाया गया है? ये बनाया गया हमीरपुर में। अगला प्रश्न है, महर्षि वाल्मीकि आश्रम स्थापित है, महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहाँ पर है? ये है बिठूर में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, भारत सरकार की सी बकथोर्न की खेती को प्रोत्साहन कर रही है, इस पादप का क्या महत्व है? पहला यह मृदा संरक्षण के नियंत्रण पर सहायक है और मरुस्थलीकरण को रोकता है। दूसरा है यह बायोडीजल का एक समृद्ध स्रोत है। तीसरा है इसमें पोषकीय मान होता है और यह उच्च तुंगता वाले क्षेत्र ठंडे क्षेत्रों में जीवित रहने के लिए भलीभांति अनुकूलित है। चौथा है इसकी लकड़ी, इसकी इमारती लकड़ी का उच्च वाणिज्यिक मूल्य है। इसमें कौन सही है? तो देखिए इसमें सही है वो पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही दिया हुआ है, ऑप्शन सी राइट है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो ओजोन ह्रास पदार्थ के रूप में चर्चित है, उसका प्रयोग सुघट्टीय फॉर्म के निर्माण में होता है, ट्यूबलेस टायरों के निर्माण में होता है, कुछ विशिष्ट इलेक्ट्रॉनिक अवयवों की सफाई में होता है, या फिर एरोसॉल कैन में दावकारी एजेंट के रूप में होता है। इसमें क्या सही है? 94 का जो आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन सी होगा, केवल फोर्थ ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? शांत घाटी में, कश्मीर की घाटी में, फूलों की घाटी में, दामोदर में। ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है फ्रेंड, इसका आंसर आप दे देंगे ये शांत घाटी में। 95 का ये ये ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर आपको अध्ययन करना है। पहला है, पेड़ प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के माध्यम से ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं जो जीवन के लिए उपयोगी घटक है। दूसरा है, पौधे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को भोजन बनाने के लिए प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं। बताना इसमें क्या सही है। देखिए दोनों ऑप्शन सही दिए हुए हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है 97 क्वेश्चन, केवल उष्णकटिबंधीय वनों में लगभग 70 लाख प्रजातियां पाई जाती हैं। दूसरा है, शीतकटिबंधीय क्षेत्रों में टुंड्रा में मृदा के अंदर सुषुप्त अवस्था में सूक्ष्म जीवों की भरमार है। तो 97 का आंसर जो है वो पहला, केवल ऑप्शन पहला सही है, केवल उष्णकटिबंधीय वनों में 70 लाख प्रजातियां पाई जाती हैं, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, वनों की ह्रास दर में वृद्धि का कारण क्या है? नगरों तथा उद्योगों का बढ़ता क्षेत्र, कृषि के लिए भूमि की मांग, अत्यधिक चराई का, चराई की समस्या। तो इसका जो आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, ये सभी वनों की ह्रास दर, दर में वृद्धि के कारण है। अगला प्रश्न है, 1887 अठारह सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक बहादुर शाह को कहाँ निर्वासित कर दिया गया? फिजी में, सिंगापुर में, लंदन में, रंगून में। ये तो रंगून में किया गया था, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है और आज के MOCK TEST का लास्ट प्रश्न है ये कि राष्ट्रीय वन नीति के मुख्य उद्देश्य क्या थे? पहला है पारिस्थितिकी संतुलन को सुनिश्चित करना, दूसरा है सामाजिक वानिकी को सुनिश्चित करना, तीसरा है देश की कुल भूमि का एक तिहाई वनाच्छादित करना और डी है फोर्थ यानी कि वन प्रबंधन में जन सामुदायिक सहभागिता को प्रोत्साहित करना। तो इसमें जो है ऑप्शन बी सही है, यानी कि दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है। देखिए हमने हंड्रेड क्वेश्चन किए MOCK TEST में जीएस के, अगर आपके हंड्रेड में से अस्सी तक भी आपने कर दिए तो आप सेफ जोन में हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितना स्कोर रहा और आप कि क्या आपको ये MOCK TEST पसंद आया। अगर आप एग्री करते हैं तो हम आगे भी दो चार MOCK TEST और कर लेंगे एग्ज़ाम से पहले, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी अपलोड कर देंगे। Thank you guys.